सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप mxplayer use करते हैं, mxplayer में जब भी आप वीडियो प्ले करते हैं तो आपको यहाँ पर दिखा देता है ये error, this audio format E A C three is not supported. अगर आपको ये कुछ इस तरह से दिखाता है, आपको ऑडियो सुनाई नहीं देती है, मतलब जो वीडियो होती है उसकी वॉइस सुनाई नहीं देती, आपको प्रॉब्लम आ रही है, तो ऐसे में आपको क्या करना है आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, जिससे आपकी जो प्रॉब्लम है ऑडियो की वो सॉल्व हो जाएगी आपके mxplayer के अंदर। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए जान लेते हैं एम एक्स की इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे हम। यहाँ पर आपको बोल रहा है कि this audio format E A C is not supported. यहाँ पर आपको एक फ़ाइल डाउनलोड करनी होगी, ठीक है। जो कोडक फाइल है वो क्या है मैं आपको बताने वाला हूँ, तो देख लीजिएगा। आपको यहाँ पर आना होगा अपने ब्राउज़र में। ब्राउज़र में आने के बाद आपको लिखना है mxplayercodec। कुछ इस तरह से आपको सर्च कर लेना है mxplayer codec करके। तो यहाँ पर बहुत सारी वेबसाइट्स निकल कर आ जाएंगी। इनमें से सबसे ऊपर आपको जो देखने को मिल रही है download MX player I A O zip, तो कुछ इस तरह से इस लिंक पर आपको क्लिक कर लेना है जो सबसे पहले है। आप स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ, यहाँ पर आपको जिप फाइल देखने को मिल जाएंगी। तो जो यहाँ पर आपको थर्ड नंबर पर देखने को मिल रही है M X slash A I O dot zip, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना है। देख सकते हैं मैंने डाउनलोडिंग पर लगा दी है और ये कुछ ही देर में डाउनलोड हो जाएगी। जैसे ही यह डाउनलोड हो जाएगी उसके बाद आपको क्या करना है, बैक आना है, mxplayer को ओपन करना है और यहाँ से देख सकते हैं ऑटोमेटिक आपकी जो कोडेक फाइल है ये डिटेक्ट कर लेगा, आपको सिर्फ ओके कर देना है। देख सकते हैं restarting app to reload codec, okay. तो आपकी जो काम है वो बन चुका है, आपको ऑडियो से रिलेटेड अब प्रॉब्लम नहीं आएगी, ऑटोमेटिक उसने डिटेक्ट कर लिया है। अगर आपका मोबाइल में ऑटोमेटिक डिटेक्ट नहीं करता है तो आपको क्या करना है देख लीजिए, mxplayer को ओपन करना है। देन उसके बाद आपको ऊपर प्रोफाइल पर क्लिक करना है, नीचे आपको सेटिंग देखने को मिल रही है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर डिकोडर आपको दिखा रहा है थर्ड नंबर पे, डिकोडर पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है नीचे, आपको यहाँ पर दिखा देगा कस्टम कोडेक। कस्टम कोडेक पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप कस्टम कोडेक पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको फोल्डर्स दिखाएगा, जिस भी फोल्डर में आपने कोडेक फाइल को डाउनलोड किया है उस फोल्डर को सेलेक्ट करिए और यहाँ से अपनी फ़ाइल को सिलेक्ट करके ओके कर दीजिएगा। तो बस यही काम आपको करना होगा। आप मैनुअली कर सकते हैं इस तरह से अपनी कोडेक फाइल को यूज़ में। तो बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.